भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव 2024 के लिए अपने उम्मीदवारों की पांचवी लिस्ट जारी कर दी है। कई सारे ऐसे मौजूदा सांसद रहे जिनका टिकट कट गया है और कई सारे ऐसे नए चेहरे जिन्हें मौका दिया गया है। लेकिन इस लिस्ट जो 111 उम्मीदवारों की ये जो लिस्ट जारी की गई है, इसमें तीन ऐसी सीट है या तीन ऐसे मैं नाम कहूं जो सबसे ज्यादा चर्चा का विषय रहे हैं। वो तीन नाम कौन-कौन से हैं? एक नाम है arun govil का, एक नवीन जिंदल का और तीसरा अभिनेत्री kangana ranaut का। आज इस वीडियो में इन तीनों नामों की इस वक्त कैसे चर्चा हो रही है या कैसे bjp ने एक बड़ा दाव चल दिया है, ये सब कुछ मैं आज आपको बताने वाली हूं, इसीलिए आप आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ऐसी हर खबर से अपडेट रहने के लिए News18 इंडिया के YouTube चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लें। अब मैं आपको बताऊं तीन वो नाम जिनके बारे में आज मैं आपको एक एक कर बताने वाली हूं। सबसे पहला नाम है नवीन जिंदल का। पहले खबर ये सामने आई, हालांकि इससे पहले लगातार ये बातें हो रही थी कि वो कांग्रेस छोड़कर bjp का दामन थाम सकते हैं, फिर क्या bjp उन्हें चुनाव में भी उतारेगी, ये सब कुछ कल क्लियर हो गया जब उन्होंने पहले भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा और जब कांग्रेस से उन्होंने विदाई ली तो कांग्रेस में उन्होंने, आप अगर देखेंगे तो मनमोहन सिंह का जिक्र किया, उन्हें धन्यवाद भी दिया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का वो हिस्सा हो चुके हैं। और फिर उनके ज्वाइन करने के bjp, उसके बाद जो लिस्ट सामने आई उन्हें कुरुक्षेत्र से मैदान में उतार दिया गया। अब ये कुरुक्षेत्र का इतिहास नवीन जिंदल को लेकर क्या कहता है और क्यों नवीन जिंदल पर भरोसा जताया गया, कुरुक्षेत्र से उन्हें उम्मीदवार बताया बनाया गया है, ये मैं आपको बताती हूँ। पहले तो आप ये जान लीजिए कि 10 साल से राजनीति से नवीन जिंदल दूर रहे हैं और अगर 10 साल पहले का आप इतिहास देखेंगे तो कुरुक्षेत्र ये जिंदल जो परिवार है, अब मैं आपको बता दूं पेशे से बहुत बड़े कारोबारी हैं, भारत के अलावा दुनिया में भी बहुत बड़ा इन, इनका बिजनेस है। लेकिन जो इनके पिता थे यानी कि नवीन जिंदल के पिता ओपी जिंदल, वो भी राजनीति से ही जुड़े हुए थे। ये जो कुरुक्षेत्र सीट है इससे खुद दो बार सांसद रह चुके हैं नवीन जिंदल। हालांकि 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद से उन्होंने दूरी बना ली राजनीति से क्योंकि उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। उनके पिता भी पहले कांग्रेस में थे, फिर कांग्रेस का साथ छोड़ा, फिर कांग्रेस में वापसी की। लेकिन मैं आपको बता दूं कुरुक्षेत्र से इनके जो पिता हैं ओपी जिंदल, वो भी सांसद रह चुके थे। लेकिन 2005 में प्लेन क्रैश हुआ और विमान हादसे में उनकी मौत हो गई थी और उसके बाद 2014 में राजनीति से थोड़ा सा किनारा किया नवीन जिंदल ने। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर से जब उन्होंने bjp ज्वाइन के अंदर खाने जरूर लंबे समय से ये सब बात चल रही होगी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उन पर भरोसा जता दिया है। और अब माना यह जा रहा है क्योंकि आप अगर देखेंगे तो वहां पर तो सारी सीटों पर वैसे ही bjp का बहुत स्ट्रांग होल्ड है। अब ऐसे में नवीन जिंदल वहां के लोगों के लिए जाना पहचाना सा चेहरा है। जैसा मैंने बताया कि दो बार वो कांग्रेस के जब वो कांग्रेस का हिस्सा रहे तो दो बार वो वहां से सांसद भी रह चुके हैं। ऐसे में माना यह जा रहा है कि एक बड़े मार्जिन से वो जीत दर्ज करने वाले हैं, ऐसा वहां के लोग मान रहे हैं। हालांकि नतीजे क्या होते हैं उसके लिए इंतजार चार जून का करना होगा। अब आगे बढ़ते हुए दूसरा नाम जो मैंने आपको बताया arun govil का, अगर आप arun govil के नाम से उन्हें नहीं भी जानेंगे तो श्री राम का किरदार निभाने वाले रामायण में उस शख्स की तस्वीर देखकर आप जरूर पहचान जाएंगे जिसकी मैं बात कर रही हूं। अब आप ये भी जान लीजिए कि लोकसभा चुनाव की अगर मैं इस वक्त बात करती हूं तो कोई सबसे बड़ा मुद्दा या एक बड़ा एजेंडा जिसके तहत लोगों तक पहुंचने की जो भारतीय जनता पार्टी की कोशिश रही है वो रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है, यानी कि भव्य दिव्य राम मंदिर जो बन चुका है। अब जो रामायण यानी कि रामायण से श्री राम आखिर वो कौन थे, वो जिसने अवगत करवाया वो व्यक्ति, उनका नाम arun govil है। और arun govil की पॉपुलैरिटी अगर मैं आपको बताऊं तो सिर्फ भारत नहीं दुनिया में वो कहीं भी चले जाएं, आप कई सारे इंटरव्यूज arun govil के ऐसे होते हैं कि वो बताते हैं कि अगर मैं एयरपोर्ट पर जा रहा था तो लोग आ गए, मेरे पैर छूने लगे। यानी कि अगर लोगों के मन में श्री राम की छवि कोई है तो वो arun govil है। और उन्हीं arun govil को ऐसे वक्त में जब राम मंदिर एक बहुत बड़ा मुद्दा है चुनावी तौर पर भी, तो मेरठ से टिकट दे दिया है। अगर आप सोशल मीडिया पर देखेंगे जैसे ये खबर सामने आई तो बहुत सारी इसको लेकर प्रतिक्रियाएं आई कि आखिर प्रभु को कौन चुनाव हरा सकता है। फिर भी मैं आपको बता दूं लोकसभा चुनाव के औपचारिक नतीजे क्या होते हैं इसका इंतजार करना होगा, लेकिन एक बहुत बड़ा दाव ऐसे वक्त में है। अब आपको ये भी याद होगा जब प्राण प्रतिष्ठा थी, जब अयोध्या में बड़ी बड़ी हस्तियां वहां पर पहुंची, arun govil भी वहां पर थे, और उससे पहले आ, माता सीता लक्ष्मण का किरदार निभाने वाले जो उनके दोनों सहयोगी उनके साथ पहुंचे, खुद arun govil के साथ, तो आप आपको वो तस्वीर याद होगी कि कैसे अयोध्या के लोगों ने उनका स्वागत किया, फूलों की उन पर बारिश हो रही थी, जैसे प्राण प्रतिष्ठा से पहले खुद प्रभु राम अयोध्या में आ गए हों। इस तरीके का जो प्यार है वो लोग उनसे करते हैं, इसीलिए माना जा रहा है कि बहुत मुफीद साबित होने वाला है bjp का उनको चुनाव में उतारना, और हो सकता है कि जो जैसा लोग कह रहे हैं वो एक बड़े मार्जिन से मेरठ से जीत दर्ज कर लेंगे। इंतजार नतीजों का अभी भी करना होगा। तीसरा और सबसे बड़ा नाम kangana ranaut का। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि पिछले कई सालों से kangana ranaut का जब जब नाम सामने सामने आ रहा था, चाहे वो कई सारे इंटरव्यूज में भी गई, तो उनसे जरूर ये सवाल पूछा जाता था कि क्या आपकी कोई ऐसी प्लानिंग है या आप ऐसा सोच रही हैं कि आप चुनावी मैदान में उतरेंगी। तो उनका एक जवाब जो मुझे हमेशा से याद है वो ये कहती थी कि अगर bjp भरोसा जताएगी या मुझे मौका मिलेगा तो मैं क्यों नहीं, मैं मैं जरूर चुनावी मैदान में उतरूंगी। और फिर ऐसा ही हुआ। वो जो कयास, इससे पहले सारी आशंकाएं थी वो कल खत्म हो गई जब kangana ranaut को मंडी से टिकट दे दिया गया। अब उसके बाद kangana ranaut ने खुद इसको लेकर खुशी जाहिर की। kangana ranaut ने ये कहा कि मेरा शुरू से ही भारतीय जनता पार्टी को समर्थन रहा है और वो बहुत खुश थी कि मेरा मेरी जन्म स्थान यानी कि हिमाचल प्रदेश से ही वो ताल्लुक़ रखने वाली है, वहां से bjp ने उन्हें चुनावी मैदान में उतार दिया है। अब अगर आप एक लंबा इतिहास kangana ranaut का देखेंगे तो जिस तरीके से वो बहुत आक्रामक, चाहे तमाम ऐसे मुद्दे रहे हों, उनकी कुछ फिल्में भी ऐसी रही जिसमें उन्होंने देशभक्ति का किरदार निभाते हुए kangana ranaut दिखाई दी हैं, यानी कि वो किसी ना किसी रूप में देश प्रेम या पॉलिटिकल कुछ ऐसी छवि अपनी बनाती रही हैं। और अब माना जा रहा है कि एक लंबे समय से मंथन चिंतन चल रहा था कि क्या kangana ranaut को टिकट दिया जाए या अंदर खाने जो भी बातचीत थी, लेकिन अब ये सबके सामने आ चुका है कि मंडी से वो लोकसभा का चुनाव लड़ने जा रही हैं, ये तय हो चुका है। औपचारिक तौर पर जो उनका नाम है वो इस लिस्ट में सामने आ चुका है। ये तीन नाम जो मैंने आपको बताया, नवीन जिंदल, arun govil और kangana ranaut, इन पर सबकी नजरें हैं। आपको ये भी बता दूं कि 4 जून को जो नतीजे हैं वो सामने आने वाले हैं, इसीलिए ऑफिशियल तौर पर इंतजार करना होगा कि आखिर ये तीनों चेहरे या फिर तमाम जो कैंडिडेट्स जिन्हें bjp ने उम्मीदवार बनाया है, और क्योंकि कई कई सीट्स पर ऐसा भी हुआ है कि मौजूदा सांसद हैं, जिताऊ उम्मीदवार हैं, लेकिन फिर भी bjp ने बदल दिया है। ऐसा इसीलिए क्योंकि bjp अगर लोकसभा चुनाव की स्ट्रैटेजी बना रही है तो आने वाला विधानसभा चुनाव या बहुत आगे की रणनीति के साथ इस वक्त काम कर रही है। ये तो इस लिस्ट के जरिए या इससे पहले जो चार लिस्ट रही उसके जरिए साफ हो जाता है। अब देखना होगा कि औपचारिक नतीजे क्या कहते हैं, लेकिन हर बड़ी छोटी खबर के लिए, हर खबर से अपडेट रहने के लिए अभी तक भी अगर आपने News18 इंडिया का YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दें, और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।